Hello friend, welcome to the channel Solution. आज हम बात करने वाले हैं आपके विनका रोजिया यानी कि vinca alkaloid के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को as a anti cancer drug, या यूं कहें कि हमको बात करना है माइक्रोट्यूब्यूल Damaging Agen के अंदर vinca alkaloid के बारे में। आपने बेसिक जानकारी तो हमने आज के व्हाइट बोर्ड सेक्शन में देखा ही है, जिसमें हमने बात क्या की जो vinca alkaloid है जिनके मेन एग्जांपल vincristine, vinblastine है, ये विनका रोजिया के लीफ से पाए जाते हैं और ये लगभग हम सभी के घर में पाया जाने वाला एक कॉमन नेचुरल सोर्स है इस vincristine एंड vinblastine का। तो ये जो विनक्रिस्टिन और vinblastine है, ये जो vinca alkaloid है, वो काम कहाँ पे करते हैं? ये vinca alkaloid काम करते हैं आपके सेल के माइटोसिस फेज पे। माइटोसिस के अंदर भी अगर हम बात करें तो उसके अंदर आपके मेटाफेज पे ज्यादा अफेक्ट करते हैं। तो हमको समझना है अगर vinca alkaloid के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को, तो सबसे पहले हमको नॉर्मली एक बार रिवाइज करना होगा एक दो फेज ऑफ सेल साइकिल का, और उसमें से भी जो एम फेज है हमारा, यानी कि हमारा जो माइटोटिक फेज है सेल साइकिल का, इसके अंदर भी जो आपके सब फेज होते हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज और फाइनली फिर आपका साइटोकाइनेसिस जो होता है, इसको एक बार हल्के से रिवाइज करने की आवश्यकता है। अगर आप अपने लेफ्ट साइड स्क्रीन पे देख पा रहे हैं तो यहाँ पे एक सेल है और इस सेल के ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इसके अंदर हमारे एक सेंट्रोमियर पाए जाते हैं। इस छोटे छोटे डॉट को आप देख रहे हैं, ये सेंट्रोमियर अटैच होते हैं क्रोमेटिड के साथ। ये क्रोमेटिड आफ्टर रेप्लिकेशन क्रोमोसोम बनते हैं, तो ये हमारे क्रोमेटिड हो गए, ये हमारे क्रोमेटिड के बीच में पाए जाने वाले सेंट्रोमियर हो गए। अब इसके दोनों तरफ आप देख सकते हैं हल्का सा आपको येलो कलर के कुछ स्पिंडल्स जैसे दिख रहे हैं, या कुछ ऐसे बोलिए कि रस्सी जैसा दिखा हुआ दे रहा है। तो ये जो रस्सी जैसा स्ट्रक्चर है, this one, ये जो आप देख पा रहे हैं, ये है हमारे माइटोटिक स्पिंडल, जो कि आगे जाकर के सेल के सेपरेशन के लिए अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। और इनके बीच में ये छोटे छोटे डॉट पाए जा रहे हैं, ये है हमारे सेंट्रियोल। तो आगे क्या होगा, जैसे ही ये तो आपका प्रोफेज है, यहाँ पे अभी कुछ होना स्टार्ट नहीं हुआ है, एक बेसिक पार्ट है और यहाँ पे आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। अगला जो फेज होता है आपके माइटोसिस के इस फेज के बाद, वो होगा आपका मेटाफेज। तो ये जो मेटाफेज है एक्चुअल में हमारा मेन टारगेट फेज है आपके vinca alkaloid का। मेटाफेज में होता क्या है, मेटाफेज में आप देखेंगे कि ये जो आपके माइटोटिक स्पिंडल हैं और आपके जो सेंट्रियोल्स हैं वो अलाइंड हो जाते हैं आपके सेल के दोनों साइड, और आपके जो ये सेंट्रोमियर जिसमें अटैच हैं आपके क्रोमेटिड, ये भी सेल के बीचों बीच अलाइन होते हैं। देखिए आप सेंटर में ये अलाइन हुए हैं, एकदम सेंटर ऑफ the cell में ये अलाइन हो गए। इसके बाद ये जो माइटोटिक स्पिंडल है, जो धागे जैसा स्ट्रक्चर है, ये मूव करते हैं इन तक और इसके बाद ये इनसे अटैच हो जाते हैं। इनके अटैच होने के बाद क्या होगा, अगला स्टेप, ये इनको अपनी तरफ पुल करना स्टार्ट करेंगे। सो ये आपका मेटाफेज हो गया। मेटाफेज इज मेन फेज, मैं इसको दोबारा आ जाऊंगा इसको आपको समझाने के लिए, लेकिन अगला फेज देख लेते हैं। मेटाफेज के बाद जो अगला फेज है वो हमारा है एनाफेज।
इसमें इस तरह के जो आपके क्रोमेटिड थे ये अब सेपरेट हो गए हैं, सिस्टर क्रोमेटिड में कन्वर्ट हो गए हैं, दे आर नाउ सेपरेटेड। तो देखिए ईच क्रोमेटिड का अलग अलग हिस्सा बन चुका है, ये जो दोनों साथ में थे वो अलग अलग हो गए। इसके बाद टीलोफेज आएगा जहां पे धीरे धीरे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन रिफॉर्म करना स्टार्ट करेंगे और वापस से आखिरी में साइटोकाइनेसिस के थ्रू ये दो अलग अलग सेल में बना लेंगे। ये एक नॉर्मल प्रोसेस है जो कि जनरल सेल में होगा, और ये अगर cancer सेल के बारे में बात कर रहे हैं तो यही प्रोसेस होगा, नॉर्मल सेल में भी यही प्रोसेस है, cancer सेल में भी यही प्रोसेस है, लेकिन इनका मल्टीप्लिकेशन फास्ट होता है, कंट्रोल मैनर में नहीं होगा। एक नॉर्मल सेल में आप देख रहे हैं एक सेल का फाइनली दो डॉटर सेल में कन्वर्जन हो रहा है, टू आइडेंटिकल डॉटर सेल बन रहे हैं, लेकिन cancer सेल अगर ये होगा तो ये मल्टीप्लिकेशन फास्ट हो जाएगा। ये एक बेसिक डिफरेंस है। सो, अब हम बात करें अगर हमारे पूरे इस डायग्राम में, तो जो हमारा मेन पॉइंट अट्रैक्शन है वो यही है जो मैंने आपको कहा कि मेटाफेज, क्योंकि इसी मेटाफेज में हमारे जो माइटोटिक स्पिंडल है वो बन रहे हैं, और माइटोटिक स्पिंडल के बनने के कारण से आपके जो ये क्रोमेटिड वगैरह हैं आगे जाकर के सेपरेट हो जाएंगे। दोनों तरफ आप देख सकते हैं ये वाले और ये वाले डायग्राम में। सो, हमारा जो vinca Alkaloid है, हमारे जो माइक्रोट्यूब्यूल Damaging Agen हैं, वो आपको उनके नाम से ही समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि वो कर क्या रहेंगे। ये जो आपके ये माइटोटिक स्पिंडल हैं ये बनते हैं आपके ट्यूब्यूलिन से। ट्यूब्यूलिन के बारे में भी हमने आपको एंटी माइक्रोबियल ड्रग के अंदर बताया हुआ है, अल्फा ट्यूब्यूलिन, बीटा ट्यूब्यूलिन, इनका जब पॉलीमराइजेशन हो जाता है तो ये आपके माइटोटिक स्पिंडल बनाने का काम करते हैं, एक धागा एक तंतु जैसा बनाने का काम करते हैं। सो, यहाँ पे माइटोटिक ट्यूब्यूल Damaging Agen का मतलब ही यही है कि ये माइक्रोट्यूब्यूल को डैमेज करेंगे, और ये जो माइक्रोट्यूब्यूल है उन्हीं का तो पॉलीमराइजेशन फॉर्म है आपका माइटोटिक स्पिंडल है। तो कुल मिलाकर के हमको माइटोटिक स्पिंडल को अफेक्ट करना है, इनको ब्रेक करना है ताकि सेल के मेटाफेज को अपन अफेक्ट कर सकें। तो यहाँ पे अब आप देखिए ये मेटाफेज में हमारा जो vinca Alkaloid है वो यहाँ पे काम कैसे करते हैं। ये हमारे सेंट्रियोल और माइटोटिक स्पिंडल है जो कि अब आपके सेल के दोनों तरफ आ गए हैं, यहाँ से और आपके लेफ्ट और राइट दोनों तरफ देख सकते हैं। सो vinca alkaloid करेगा क्या, यहाँ पे देखिए जनरली इस तरीके से हमारे जो माइटोटिक स्पिंडल हैं वो बनने लगते हैं ताकि आगे जाकर के हमारे इस सेल के क्रोमेटिड को खींचे अपनी ओर, दोनों तरफ से यही प्रोसेस होगा। ये जो आप अभी देख रहे हैं ये नेचुरल प्रोसेस है, ये होगा। इसके होने के कारण से ही अब ये फेज आएगा। तो ये आपको मैंने यहाँ पे पहला दिखाया, ये पहला फेज आप देख रहे हैं आपके मेटाफेज का। उसके बाद मेटाफेज के बाद दूसरा जो जाएगा वो आपका एनाफेज का है। अब हमको टारगेट जब बात करनी है, हमको जब बात करना है vinca Alkaloid का, तो हमको इसी फेज पे टारगेट करना है। टारगेट कहाँ पे होगा, ये जो डॉट डॉट मैं आपको बना कर दिखा रहा हूं, ये हमारे आपके माइटोटिक स्पिंडल हैं, इनको हमको ब्रेक करना है। तो हमारे जो vinca Alkaloid है वह इसी माइटोटिक स्पिंडल को ब्रेक करते हैं, इनके फॉर्मेशन को इनहिबिट करते हैं ताकि ये जो सेल है वो रेप्लिकेट ना कर सके और इसके कारण से सेल का जो ग्रोथ है वो रुक जाए और सेल आगे जाकर के डेथ हो जाए, यानी कि इनकी साइटोटॉक्सिक एक्टिविटी शो करे।
सो, हमारा टारगेट vinca alkaloid का यहीं पे है, यहीं पे जाके वो काम करेंगे। अब वो काम कैसे करेंगे, इनको वो ब्रेक करते चलेंगे। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि अगर मैं अब vinca alkaloid को vinca alkaloid को मैंने ले लिया और ये vinca alkaloid आपके इस सेल पे जाके काम कर रहा है। आपको एक चीज और भी याद रखना होगा कि ये जो vinca alkaloid है वो आपके इस तरह के cancer सेल को भी अफेक्ट करेगा, साथ ही साथ जो नॉर्मल सेल है, नॉन cancerous सेल है, उनको भी अफेक्ट करेगा। और इसकी एक खास बात और है कि ये जो vinca alkaloid है, vincristine, vinblastine है, ये आपके सेल साइकिल स्पेसिफिक ड्रग के अंदर रखे गए हैं। चलिए अब ये जो vinca alkaloid है वो हमारे ड्रग के रूप में हमारे बॉडी में एंटर कर दिया। अब ये देखें कि ये काम कैसे करता है। जब ये vinca alkaloid हमारे सेल में पहुंचेगा तो vinca alkaloid जाने के बाद इस तरह के जो आपके माइटोटिक स्पिंडल हैं इनको यूं ब्रेक करते चलेगा। आप ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से धीरे धीरे इनको ब्रेक करते चलते हैं। इस तरह से ब्रेक करते चलते हैं तो हमारे माइटोटिक स्पिंडल ब्रेक हो जाएंगे। और इसके इसी के जैसे एक्टिविटी यहाँ भी आप देखिए कि इस तरीके से ये इनको ब्रेक कर रहे हैं और माइटोटिक स्पिंडल जब ब्रेक हो जाएगा तो ब्रेक होने के कारण से ये अब आपके सेल डिवीजन में अपनी कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं दिखा पाएंगे। और जब ये माइटोटिक स्पिंडल ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा, सेल साइकिल नहीं होगा। अगला स्टेप होगा कि अब ये हमारे स्पिंडल नहीं रहे, यहाँ पे स्पिंडल था वो स्पिंडल नहीं रहा, तो ये जो सेल के आपके क्रोमेटिड थे वो इस तरफ पुल हो रहे थे। आपने देखा कि आपके सेंटर की ओर एक एक हिस्सा इस तरफ पुल हो रहा था, दूसरा हिस्सा आपके इस तरफ पुल हो रहे थे। तो अब जब पुल करने वाले रस्सी, तंतु, धागा, क्रोमेटिड ही नहीं रहे तो ये कैसे पुल होंगे? तो आगे जाकर के फेस प्रॉब्लमेटिक कंडीशन में आ जाएंगे। और इसके बाद फाइनली जो साइटोकाइनेसिस हो रही थी नए सेल, नए डॉटर, नए आइडेंटिकल डॉटर सेल बनाने का, वो यहीं पे रुक जाएगा। तो कुल मिलाकर के हमारे जो आपके vinca alkaloid हैं उनका काम करने का तरीका आपने देखा। कुल मिलाकर के हमारे जो vinca alkaloid हैं, हमारे माइक्रोट्यूब्यूल डैमेजिंग एजेंट हैं, उनका काम करने का तरीका आपने देखा। दोबारा रिवाइज करूंगा, वह इसी माइक्रोट्यूब्यूल पे अफेक्ट करते हैं, इन्हीं को अब ये पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ये माइक्रोट्यूब्यूल नहीं रहेगा तो आपका सेल डिवीजन में जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी वो पूरा नहीं हो पाएगा and this cell will not be able to multiply more. So ये हमारा vinca alkaloid, इसने अफेक्ट किया आपके मेटाफेज को। उम्मीद करता हूं कि समझ में आ गया होगा। So at the last, thank you very much for watching and listening this video. Thank you.